Hey guys, welcome to GadgetsLife. So Apple ने फाइनली रिलीज कर दिया है iOS 18 का RC version एंड अब से कुछ ही दिनों के बाद मीन्स 16 सितंबर को आपको iOS 18 का पब्लिक स्टेबल वर्जन देखने को मिल जाएगा। अब इस वाली अपडेट में आपको बीटा 7 बीटा 8 अपडेट के मुकाबले कोई बहुत सारे नए फीचर्स नहीं मिलते हैं, पर जो चेंजेस करे गए हैं बहुत सालों से नीडेड थे। एंड ये चीज़ हमें डेफिनेटली शो करती है दैट एप्पल एकदम ही सही डायरेक्शन में चल रहा है। सो पहले बात करें यहाँ पे अपडेट के साइज की। मेरे iPhone 15 में इस वाली अपडेट का साइज यहाँ पे 6.81 GB है, तो अपडेट का साइज अच्छा खासा है। अब मैंने इसे ऑलरेडी इंस्टॉल कर लिया है। सो यहाँ पे इंस्टॉल करने से पहले जो अवेलेबल स्टोरेज है वो थी 72.31 GB and here is the iOS and system data and build number है 22A5350A। वहीं स्टोरेज की बात करें आफ्टर अपडेटिंग, सो यहाँ पे स्टोरेज स्लाइटली इंक्रीज हो गई इतनी बड़ी अपडेट के बाद भी। एंड यहाँ पे जो बिल्ड नंबर है उसमें ए रिमूव हो चुका है, मीन्स यहाँ पे जो आपको फाइनल वर्जन देखने को मिलेगा यही कंटिन्यू होने वाला है, जैसे कि ऑलमोस्ट हर साल होता ही है। इसी के साथ iOS and system data भी यहाँ पे आप देख सकते हैं। अब चेंजेस की बात करें तो फाइनली हमने इतने सालों से जिस चीज़ का वेट करा वो इस वाली अपडेट में आ चुकी है, दैट इज इन कैमरा। तो वीडियो रिकॉर्डिंग में आपको फाइनली यहाँ पे अब पॉज करने का फीचर देखने को मिल गया है। ऐसे यहाँ पे आप देख सकते हैं, इसको मैंने 20 सेकंड्स पे यहाँ पे पॉज कर दिया, यहाँ पे पॉज लिखा आ रहा है। एंड जस्ट सिंपली यहाँ पे इस वाले बटन को टैप करके आप इसको रिज्यूम कर सकते हो। अब ये कोई नई चीज़ नहीं है, एंड्रॉइड फोन्स में ये वाली चीज़ इतने सालों से आ रही है, बट आईफोन्स के लिए वाली चीज़ टोटली नई है। इसके अलावा एक और फीचर मिल जाता जो कि यहाँ पे एप्पल इवेंट में iPhone 16 प्रो सीरीज में एप्पल ने डेमोन्स्ट्रेट करा था। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं फोर के सिक्सटी एफ पी एस वीडियो को शूट कर रहा हूँ एंड शूट करने के बाद जैसे यहाँ पे मैं जाता हूँ एडिट में, सो आपको यहाँ पे प्लेबैक स्पीड का ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पे जस्ट आप इस वाले वीडियो को फोर के थर्टी एफ पी एस में प्ले कर सकते हो 50% स्पीड पे। एंड इनफैक्ट यहाँ पे आप टाइम फ्रेम भी डिसाइड कर सकते हो कितने टाइम के लिए आप उस पर्टिकुलर फ्रेम पे, दैट मीन्स उस पर्टिकुलर स्पीड पे वीडियो को यहाँ पे प्ले करना चाहते हो, रखना चाहते हो। तो ये काफ़ी बढ़िया फीचर हो जाता है। और आपको इस तरह की चीज़ों के लिए यहाँ पे एडिशनली एप्लीकेशन डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं, आपको जस्ट यहाँ पे आईफोन की फोटोज़ ऐप में ये वाली चीज़ देखने को मिल गई है। इसके अलावा जो अपडेट है वो है फ्लैश टॉगल में। सो यहाँ पे पहले वीडियो रिकॉर्डिंग में फ्लैश टॉगल में आप जस्ट यहाँ पे इस तरीके से टैप कर सकते थे, तो यहाँ पे ऑन एंड ऑफ हो जाती थी, बट अब आप इसको इस तरीके से प्रेस करके फ्लैश के सभी फीचर्स को एक्सेस कर सकते हो। यहाँ पे ये वाला पॉपअप आ जाता है, तो सिंपली आपको इस तरीके से प्रेस एंड होल्ड करना है। तो ये भी एक छोटा सा चेंज है बट काफी बढ़िया है एंड यूजफुल है। अब वैसे यहाँ पे जो ओवरऑल परफॉर्मेंस एंड स्मूथनेस है पहले के मुकाबले और भी ज़्यादा बेटर हो गई है। इन्हें प्रॉपरली यहाँ पे स्टेबल वर्जन वाली फील दे रहा है एंड दे भी क्यों ना, मोस्ट प्रोबेबली आपको यही वाला अपडेट 16 तारीख को यहाँ पे कंटिन्यू होता दिखाई देगा in form of stable version. And पहले यहाँ पे पर्टिकुलरली कंट्रोल सेंटर में बहुत ज़्यादा लैग होते थे, बहुत जिटर्स होते थे, वो चीज़ यहाँ पे टोटली गायब हो चुकी है। आपको यहाँ पे बहुत स्मूथ एंड फ्लूइड परफॉर्मेंस मिलेगी। एंड जैसे यहाँ पे हम किसी भी कंट्रोल एंड विजिट वगैरह को ऐड भी करते थे तो वहाँ पे भी जो स्क्रॉलिंग थी उसमें आपको बहुत लैग देखने को मिलते थे। अब ये वाली चीज़ भी पहले से काफ़ी इंप्रूव हो गई है। परफॉर्मेंस की बात करें तो यहाँ पे गीकबेंच 6 में स्कोर आप देख सकते हैं इसका स्कोर लगभग यहाँ पे बीटा एट जितना ही आया है, कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, बट पहले के वर्जन्स के मुकाबले आपको यहाँ पे इंप्रूवमेंट ऑलरेडी देखने को मिली ही गई थी। सो आपको परफॉर्मेंस वगैरह एकदम ही स्टेबल एंड बढ़िया देखने को मिलेगी इस वाले अपडेट के बाद। एंड Battery Life की बात करें तो एज मैंने अपडेट को अभी इंस्टॉल करा उसके बाद भी यहाँ पे मुझे इसकी Battery Life अच्छी लग रही है। मीन्स अपडेट को करने के बाद ही तुरंत यहाँ पे बैटरी ड्रेन एक्सेसिवली होने लग जाती है, वो चीज़ विजिबल नहीं है। एंड ये वाली सिमिलर चीज़ कहीं ना कहीं बीटा एट वाली अपडेट में भी आपको देखने को मिली गई थी। That's also a good point. और फाइनल क्वेश्चन, क्या आपको इस वाले अपडेट को इंस्टॉल करना चाहिए या फिर यहाँ पे कुछ दिनों का वेट करना चाहिए स्टेबल वर्जन के लिए? अब देखो, जिन लोगों ने यहाँ पे अपडेट नहीं करा है, इतने टाइम रुके हो, थोड़े और दिन रुकने में कोई भी बुराई नहीं है, आप डेफिनेटली यहाँ पे स्टेबल वर्जन का ही वेट करिए। एंड जो लोग ऑलरेडी यहाँ पे डेवलपर अपडेट्स पे चल रहे थे वो लोग यहाँ पे इसको इंस्टॉल कर सकते हैं। एज कम ही सही बट काफ़ी यूजफुल फीचर्स ऐड हुए हैं, स्पेशली वीडियो रिकॉर्डिंग को पॉज करने वाला। एंड अगर आप लोगों ने ऑलरेडी अपडेट कर लिया, मुझे कमेंट सेक्शंस में अपने एक्सपीरियंस जरूर शेयर करना। एंड आप लोग कितना एक्साइटेड हो iOS 18 के स्टेबल वर्जन के रिलीज के लिए। वीडियो पसंद आए, इन्फॉर्मेटिव लगा तो make sure to like this video and channel पर नहीं हो तो make sure to subscribe this channel along with bell icon. मिलते हैं मेरे नेक्स्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियोस में। Till then take care.